विषय पर्यावरण अध्ययन, पाठ्यपुस्तक आसपास, कक्षा तीन, पाठ सात, पाठ का नाम बिन बोले बात। प्रस्तुतकर्ता Ajay Kumar Gupta. बच्चों, इस चित्र को देखिए, ये बच्चे इशारों में कुछ कह रहे हैं। हम में से ज़्यादातर लोग बोल और सुन सकते हैं, पर कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बोल और सुन नहीं सकते। ऐसे लोग दूसरों को अपनी बातें इशारों से समझाते हैं। दूसरों की बातें वे उनके होठों को देखकर या इशारों से समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों, हम सब भी तो सब कुछ नहीं कर पाते। हम में से कोई अच्छा गाता है तो कोई कविता अच्छी लिखता है। कुछ बच्चे झट से पेड़ पर चढ़ जाते हैं, कोई चित्र अच्छे बनाता है। स्कूल इसीलिए तो है कि सभी को एक दूसरे से कुछ न कुछ सीखने का मौका मिले। सबकी तरह जो बच्चे बोल सुन नहीं सकते, वे भी स्कूल जाकर इशारों से बात करने की भाषा सीखते हैं। आओ, अब एक बच्ची के बारे में पढ़े जो सुन नहीं सकती, वह बच्ची फिर भी कितना कुछ कर पाती है। कविता का शीर्षक है, मेरी बहन सुन नहीं सकती। मेरी एक बहन है, मेरी बहन सुन नहीं सकती। मेरी बहन अनूठी है। बहुत कम लोगों की बहनें ही मेरी बहन की तरह होंगी। मेरी बहन पियानो बजा सकती है। वह पियानो के सुरों को महसूस कर सकती है। वो उंगलियों से छूकर पता कर लेती है कि रेडियो चल रहा है या वो बंद है। कूदने, उछलने और कलाबाजी लगाने में उसे बड़ा आनंद आता है। मेरी बहन अब मेरे ही स्कूल में जाने लगी है। वैसे माँ उसे घर पर होंठ पढ़ने की ट्रेनिंग देती है। क्लास में टीचर और अन्य बच्चे मेरी बहन के कहे सभी शब्दों को समझ नहीं पाते। वो जो कुछ कहना चाहती है, उसे वो अच्छी तरह नहीं कह पाती है। कल मैंने धूप का चश्मा पहन रखा था। उसका फ्रेम काफ़ी बड़ा था। उसके कांच भी एकदम काले थे। जब मैं बोल रही थी तो मेरी बहन ने मुझसे चश्मा उतारने को कहा। मेरी भूरी आँखें उसकी भूरी आँखों से न जाने क्या क्या कहती हैं। जीन व्हाइट हाउस पीटरसन द्वारा रचित इस कविता का अनुवाद अरविंद गुप्ता ने किया है।
बच्चों, कई बार हम भी इशारों में बात करते हैं। जैसे टॉयलेट जाना हो तो छोटी उंगली दिखाकर, कुछ बोलना हो क्लास में तो हाथ खड़ा करते हैं। छोटा बच्चा तो बोलना सीखने से पहले ही कितना कुछ इशारों में कहता है। हम अपनी आँखों से, हाथों से और चेहरे से कितना कुछ कहते और समझते हैं। चेहरा है आईना। चेहरा क्या कहता है, ये जानने के लिए हम कुछ चेहरे बनाएँगे। यह आफताब है। उसका खिलौना गिरकर टूट गया है। वह दुखी है। कैसा होगा उसका चेहरा? चलिए बनाते हैं एक दुखी चेहरा। यह जूली है। कल ही उसकी छोटी बहन पैदा हुई है। वह बहुत खुश है। उसका चेहरा बनाओ जिसमें खुशी झलक रही हो। यह यामिनी की अम्मा है। आज यामिनी ने जब रसोई से अचार की शीशी निकाली, शीशी गिरकर टूट गई। अम्मा को गुस्सा आया होगा तो अम्मा का गुस्से वाला चेहरा किताब में बना। यह रेहाना है। रेहाना को कुत्तों से बहुत डर लगता है। वह खेल रही थी, अचानक उसके सामने कुत्ता आ गया। रेहाना का डरा हुआ चेहरा बनाओ। बच्चों, चेहरे के साथ साथ नाच से भी हम अपनी बात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। नाच में इशारों और चेहरे के हाव भाव का इस्तेमाल करते हैं, इन्हें मुद्राएँ कहते हैं। हमारे शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम, कथकली मुद्राओं पर आधारित है, जिसमें अनेक कथाएँ केवल भाव और चेहरे की मुद्राओं से प्रदर्शित की जाती हैं। चित्र में नाच की कुछ मुद्राएँ दी हैं, इन्हें देखो और इनका अभ्यास करो। बच्चों, आपको पता है बिना बोले अपनी बात कहना कितना मुश्किल होता होगा। चलिए एक खेल खेलते हैं और उन लोगों की मुश्किल समझने की कोशिश करते हैं। कक्षा के बच्चों को दो से चार टीमों में बांट लीजिए। अब बारी बारी से शिक्षक टीम से एक एक खिलाड़ी बुलाएगा और एक पर्ची देगा। पर्ची पर किसी खेल, किसी जानवर, हमारे हेल्पर्स यानी सहायक या कोई और जानकारी दी गई होगी। टीम को अपने सदस्यों के साथ मिलकर पर्ची पर लिखी बात दूसरी टीम को इशारों से बतानी है। बाकी टीमों में से जो टीम सबसे पहले सही जवाब देगी उसको दस अंक दिए जाएँगे। यह खेल इसी प्रकार आगे चलेगा और अंत में सबसे ज़्यादा अंक वाली टीम विजयी होगी। तो बच्चों, खेल में मज़ा आया, पर आपने देखा कितना कठिन है ना, बिना बोले अपनी बात कहना और दूसरों को समझाना। अच्छा बच्चों, चित्र वर्णन का अभ्यास आपने किया होगा, जिसमें चित्र को देखकर उसके बारे में कुछ वाक्य लिखने या बताने होते हैं। देखिए, इन चित्रों में कहानी छिपी है। चित्रों को ध्यान से देखो और अपने मन से कहानी बनाकर लिखो। हाँ, आपकी कहानी में गिलहरी और कौवा ज़रूर आने चाहिए।